Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए HDFC Bank quarter two के नतीजे आपके सामने हैं। आज शाम को ही नतीजे आ गए थे, लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि बम्पर प्रॉफिट जो क्वार्टर टू में दिखाया है HDFC Bank ने, तो शेयर में शेयर की चाल क्या रहने वाली है अगले हफ्ते, वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज तो सैटरडे है, अब मार्केट खुलेगी मंडे को, तो मंडे को क्या कैसी हालत रहने वाली है शेयर की, जरा समझते हैं, टेक्निकल फंडामेंटल एस्पेक्ट से समझने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके मैं सीधे आपको लेके चलता हूँ HDFC Bank की तरफ। देखिए HDFC Bank एक बड़ा बैंक, और ये मान के चलिए कि पूरे एशिया में एक टॉप का बैंक ही है, और 6 लाख करोड़ से ऊपर का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। जबरदस्त स्टॉक मैं कहूंगा, जिसमें प्रॉफिट ग्रोथ सेल बहुत ही जबरदस्त रहता है, अमेजिंग स्टॉक अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देख रहे हो तो। लेकिन यहाँ पे जो आज नतीजे हैं, सबसे पहले नतीजे के ऊपर बात करते हैं, फिर बाकी डिटेल देखेंगे। नतीजे आज के दिन में चार साढ़े चार बजे ही आ गए थे, और अब नतीजों को देखिए जरा। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एनपीए, एनपीए सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे कह दिया था कि भाई एनपीए अभी आपको डिक्लेयर नहीं करने, वो आगे चल के थोड़ा आगे आप कहने, क्योंकि अभी बहुत सारे मतलब ये मान के चलिए, चाहे वो छोटे बिजनेस हो बड़े बिजनेस हो, बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है, लोग अपने लोन चुकाने के मन में नाकाम रह रहे हैं, और उस चीज़ की वजह से यहाँ पे थोड़ा सा रियायत बैंकों को भी दी गई है कि सबका एनपीए अभी डिक्लेयर ना करे। तो भी फिलहाल देखते हैं रिजल्ट को। सबसे पहले ये कंसोलिडेटेड नंबर से जो आपके सामने है और सारी फिगर लाख में मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके इनको बताऊंगा। बीएसई की वेबसाइट से ये रिजल्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। पहले इंटरेस्ट अर्न्ड देखिए कि इस क्वार्टर में कितना इंटरेस्ट इन्होंने कमाया। जैसे ये सारी फिगर लैक्स में मैंने आपको बताई, तो ये देख लीजिए अब आप सीधे सीधे 31,742 करोड़ का, ये देखिए 31,742 करोड़ का इंटरेस्ट ही इंटरेस्ट जो है HDFC Bank ने कमाया, जो कि पिछली बार कितना था, ऑलमोस्ट 30,000 और 16 करोड़ का, यानी कि इंटरेस्ट इनकम में बढ़िया जंप आपको देखने को मिल रहा है। इंटरेस्ट इनकम के बाद देखिए बहुत सारी इनकम ऑफ इन्वेस्टमेंट आएगी, तो सारे कुछ मिलके टोटल इनकम हो जाता है। तो टोटल इनकम पिछले साल के कंपैरिजन में इस बार देख लीजिए अब आप, इस बार कितना है 38,438 करोड़, पिछली बार कितना था ये 36,130 करोड़। तो सीधे सीधे जंप आपको इंटरेस्ट इनकम में भी देखने को मिल रहा हो, वो, वो, वो भी 2,000 करोड़ से ऊपर का, बहुत ही बढ़िया। अब एक्सपेंसेस हुए हैं, एक्सपेंसेस के बाद कंपनी ने प्रोविजंस भी निकाल रखे होंगे कंटिजेंसी प्लान के हिसाब से, उसके बाद सारा चीज आपका निकलता है प्रॉफिट। प्रॉफिट कितना हुआ भाई, ले दे के भाई कितना कमाया बैंक ने, तो कमाया कितना आप ये देखिए क्लियरली 7,711 करोड़, यानी कि 7,711 करोड़, जो कि पिछली बार कितना था 6,648 करोड़। अब आप देखिए जबरदस्त मैं कहूंगा इतना जंप ऐसे माहौल में भी देखने को मिल रहा है, और ये net profit for the period है। अगर आप ओवरऑल पिक्चर देखोगे तो बहुत ही अच्छी पिक्चर मुझे ये देखने को मिल रही है। आ, HDFC बैंक के प्रॉफिट की तरफ से। लेकिन पिछले कुछ नंबर्स जैसे आपने देखे होंगे IT sector में बहुत बढ़िया बढ़िया रिजल्ट आए, लेकिन उसके बावजूद भी शेयर इतने जंप कर चुके थे तो उनमें उसके बावजूद भी बड़ी करेक्शन वहां पे देखने को मिली। और अगर आप पूरी की पूरी जिस तरीके से लोगों ने एस्टिमेट लगाया था, बड़े-बड़े एनालिस्ट ने एस्टिमेट लगाया था, तो उसके हिसाब से कहीं बेहतर ये प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और अगर इसी तरीके से अब बात आएगी किसकी, यहाँ पे एनपीएस की बात आती है कि एनपीए क्या डिक्लेयर किए हैं, और उसके बाद अगर मैं बात करूं अर्निंग पर शेयर की, अर्निंग पर शेयर देखा जाए तो 14 रुपीस का अर्निंग पर शेयर जो कि पिछले साल 12 रुपए के आसपास था, तो 2 रुपए का अर्निंग पर शेयर भी यहाँ पे बढ़ा हुआ देखने को मिल रहा है। अब ये देखिए बैंक ने क्लियरली आपको लिखा है कि honourable Supreme Court of India in a public interest litigation, उसको उन्होंने ये ऑर्डर दिया था सितंबर 3 को, directed that accounts which were not declared NPA, जो इकतीस थर्टी फर्स्ट अगस्त तक डिक्लेयर नहीं किए गए NPA, shall not be declared as NPA till further order. देखिए ये सुप्रीम कोर्ट की क्लियर कट गाइडेंस है, इसीलिए बैंक्स अभी एनपीए डिक्लेयर नहीं कर सक रहे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जब तक अगले ऑर्डर्स नहीं आएंगे तब तक उनको डिक्लेयर नहीं करना है एनपीए। ये एक मैं कहूंगा पॉजिटिव है बिजनेसेस के लिए, क्योंकि आपने देखा कि होटल बिजनेसेस तो बिल्कुल ठप पड़ गए, टूरिज्म बिजनेसेस तो बिल्कुल ठप पड़ गए, उनके पास कैश कहाँ, सारा बिजनेस चलता है वो लोन पे ही चलता है। लोन से अगर यहाँ बिजनेस चल रहा है तो फिर वो पैसा दे पाते हैं, नहीं तो फिर वो एनपीए हो जाता है, ले लो भाई जो एसेट्स हमारे हैं वो ले लो। और वही सिचुएशन अभी के टाइम पे आई है और बैंक्स की जो हालत है वो इसीलिए थोड़ा सा खराब होती जा रही है, क्योंकि बहुत बहुत मैं कहूंगा ये एनपीए बड़े बड़े नंबर डिक्लेयर हो सकते हैं आने वाले टाइम पे। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी जो है ये, ये देखिए जरा, मेरे को एक, एक चीज यहाँ पे, ये गवर्नमेंट का जो है ऑर्डर होना चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट को लेना पड़ रहा है। जरा सोचिए कि भाई अभी आप एनपीए डिक्लेयर, अब देखिए वो भी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन यानी कि पीआईएल फाइल कर रखी है गजेंद्र शर्मा जी, आप सोचिए जरा, और उसके बाद ये चीजें हो रही है। देखिए मतलब गजेंद्र शर्मा जी ने यहाँ पे लिटिगेशन फाइल करी पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद ये चीज हुई है, वो भी इतनी लेट। सब हर किसी को पता है यार यहाँ पे चीजें बिजनेसेस ठप पड़े हैं, कैसे आप अभी एनपीए डिक्लेयर करवा रहे हो। तो वो चीज मुझे ये अच्छा लगा, सुप्रीम कोर्ट एक फाइनली हमारे पास ऊपर है, गवर्नमेंट के भी ऊपर एक सुप्रीम कोर्ट है जिसके ऑर्डर्स इस तरीके से चलते हैं, तो ये आम बिजनेसेस के लिए बहुत अच्छी बात है। तो इसीलिए clearly however bank has classified borrower account as NPA just Uh, after 31st August, the bank proforma gross NPA ratio and proforma net NPA ratio would have been 1.37%. अगर उसके हिसाब से देखा जाए तो 1.37% और 0.35% का ये बैंक ने नंबर आपके सामने दिया है। ये देखिए अपना नेट एनपीए और जो भी उन्होंने प्रोरेटा बेसिस पे जिस तरीके से डाटा लिया होगा ये नंबर्स है। तो HDFC Bank के रिजल्ट को आपने देखा। अब मैं आपको एक नजर लेके चलता हूं कि पिछले कुछ क्वार्टर में मुझे यहाँ पे कुछ हरकतें देखने को मिल रही है, वो कि म्यूचुअल फंड की तरफ। अगर मैं म्यूचुअल फंड के डेटा की तरफ चलता हूं तो जो सितंबर देखिए जून के नंबर्स हमारे पास यहाँ पे देखिए 14.0% के आसपास तक के नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। अब जरा मैं आपको बीएसई की वेबसाइट पे लेके जा रहा हूँ, यहाँ पे अपडेटेड जो है डिटेल्स हैं। म्यूचुअल फंड्स का अगर आप डेटा देखो तो 13.95% की होल्डिंग, यानी कि 62 करोड़ शेयर्स, और जो कि पिछली बार 62 करोड़ 63 लाख थे जून क्वार्टर में, और इस सितंबर क्वार्टर में ये नंबर 62 करोड़ 42 लाख शेयर्स है, यानी कि कमी जरूर देखने को मिल रही है शेयर्स में। और ओवरऑल मार्च क्वार्टर के कंपैरिजन में देखा जाए तो धीरे धीरे ये कम हुए हैं, लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर आप फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों को देखते हो तो इनके में मुझे थोड़ा सा इजाफा देखने को मिल रहा है। इवन 165 करोड़ शेयर्स इनके पास थे और अभी भी देखिए 167 करोड़ शेयर्स हो गए, यानी कि पिछले एक क्वार्टर में फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों ने जबरदस्त खरीदारी की है, करोड़ों शेयर्स यहाँ पे खरीदे हैं। और इंश्योरेंस कंपनीज के होल्डिंग को भी अगर मैं देखूं, यहाँ पे एलआईसी की खास करके होल्डिंग मुझे बढ़ती हुई नजर आ रही है इस क्वार्टर में। आप देखिए एलआईसी की होल्डिंग जो कि 15 करोड़ तिरपन लाख थी, वो इस बार हो गई है 16 करोड़ पचानवे लाख। तो एलआईसी ने एचडीएफसी बैंक में दबा के माल खरीदा है, वो भी पिछले क्वार्टर में खास करके। और अगर आप देखोगे कि मार्च क्वार्टर में थोड़ा सा इंडिसीजन था तो हल्का फुल्का माल खरीदा गया था, लेकिन मेजर माल अभी खरीदा गया। देखिए 14 करोड़ 74 लाख और उसके बाद ये गया 15 करोड़ 53 लाख, लेकिन अब देखिए किस तरीके से 16 करोड़ पचानवे लाख। तो इस तेजी में जबरदस्त माल खरीदा गया। अब देखते हैं, हम टेक्निकल पे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं एचडीएफसी बैंक को। एचडीएफसी बैंक बहुत ही पॉजिटिविटी यहाँ पे देखिए, जस्ट प्राइस डाउन जरूर गया था, लेकिन उसके बाद करेक्शन का रिजोल्यूशन और अभी लास्ट हाई के नियर जरूर आ चुका है। वीकली पे समझने की कोशिश करते हैं। और एचडीएफसी बैंक को अगर मैं कहूं कि भाई जो इंपॉर्टेंट पार्ट था वो देखिए, पहली तेजी तो हर कोई हर कोई पहली तेजी में कहूँगा एक डर का माहौल होता है, लेकिन आपको करेक्शन चाहिए होता है और उस करेक्शन का रेजोल्यूशन कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट। उसके बाद क्या होता है, आपको स्टॉप लॉस मिल जाता है। जैसे ही आपको स्टॉप लॉस मिल जाए उसके बाद आपको इजीली एंट्री का पॉइंट मिल जाता है। उसके बाद देखिए जरा इन करेक्शंस को देखिए, ये करेक्शंस फिर से आई आपके पास दो, higher low higher higher low बनता गया और फिर जैसे ये रिजॉल्व हुई पिछले दो वीक में धमाल मचा दिया। अब ये वीक बड़ी कैंडल छोटी कैंडल बनता हुआ दिख रहा है और स्टॉप लॉस आपके पास, और देखिए क्या सिचुएशन बनती हुई नजर आ रही है। क्या ये हाई लेवल को पार कर पाएगा? तो चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे समझने की कोशिश करते हैं अर्ली एंट्री कहां पे हमको मिलती है। अगर मैं वीकली में बात कहूं तो भैया ये एसिड एरिया में जा चुका है, मतलब बुल्स के जोन में जा चुका है। देखिए एसिड एरिया में इसको कहता हूं, इससे ऊपर 60 से ऊपर जा चुका है, तो बढ़िया एरिया ये माना जाता है। लेकिन अब समझने की कोशिश करते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। डेली टाइम फ्रेम पे यानी कि थर्सडे की कैंडल बहुत ही खतरनाक और डरावनी कैंडल, इतनी बड़ी लाल कैंडल तो अपने आप में और भी उतना बड़ा वॉल्यूम भी, तो देखिए, तो इसीलिए थोड़ा सा सेफ रहें और इस कैंडल के हाई को पार होने दें जो कि 1220 का है। अगर ये कैंडल का हाई पार होता है तो आपका करेक्शन मानो रिजॉल्व हो गया है और आपको स्टॉप लॉस मिल गया है 1160 के नियर का। अब आपको कहा ये तो बहुत दूर है, देखिए भाई दूरी जरूर इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो आपको पता ही है, क्योंकि इतनी बड़ी ये रेड कैंडल अपने आप में खतरे की घंटी है। तो इसीलिए अगर आप एंट्री करना चाहते हो इस करेक्शन के रेजोल्यूशन पे तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट एरिया बन जाता है। करेक्शन का रेजोल्यूशन अगर आप पिछली करेक्शन को देख लें तो इसका रेजोल्यूशन भी मैं कहूंगा कि ये जो लेवल था एक हज़ार साठ, एक हज़ार सत्तर का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट था। स्टॉप लॉस आपके पास रेडी था वन थाउजेंड ट्वेंटी के आसपास का। तो इस तरीके से समझें करेक्शन के रिजोल्यूशन को जो आपको एंट्री के मौके देता है। और ये रैली देखिए आप, जबरदस्त रैली देखने को मिली इस करेक्शन के रिजोल्यूशन पे। और उससे पहले भी अगर हम करेक्शन के रिजोल्यूशन को कहें तो देखिए हायर लो हायर हाई की सीरीज बनती रही और ये करेक्शन का रिजोल्यूशन बना और बड़ी रैली, फिर करेक्शन आया, अभी ये रिजोल्यूशन। तो कहीं ना कहीं आपको लग रहा होगा कि HDFC Bank का शेयर बड़ा धमाका कर सकता है अगले आने वाले टाइम पे, बट फिर भी मैं यही कहूंगा कि पिछले वीक के रेड कैंडल से थोड़ा सा सचेत रहें और इस लेवल को हाई पार करने तो आपकी सेफ एंट्री देखने को मिलेगी। तो वाइंड अप करता हूं वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.